Hello everyone, this is Alix Smith and welcome to Knowledge the Ambition. स्वागत है आपका HPAS pre mock test की सीरीज़ में, जिसका पार्ट 13 जो है हम आज डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले HPAS pre 2021 mock test series में हम 12 वीडियोस को डिस्कस कर चुके हैं, जिनमें हम, हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया हुआ है। तो यदि आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप playlist सेक्शन में उन वीडियोस को देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का इम्पॉर्टेंट सेशन। आपको वीडियो के एंड तक बने रहना है और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। यहाँ पर आपको दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आपको बताना है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही है। फर्स्ट स्टेटमेंट कहती है Mirabai was the contemporary of Guru Nanak, and the second statement Ramdas was the contemporary of Shivaji. तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है आपको ये बताना है। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर 3 होगा। दोनों स्टेटमेंट्स जो है यहाँ पर सही है, क्योंकि मीराबाई जो थी ये गुरु नानक की कंटेम्प्रेरी थी और रामदास जो थे वो शिवाजी के कंटेम्प्रेरी थे। अब यहाँ पर मीराबाई और रामदास के बारे में थोड़ी जानकारी आपको मैं यहाँ पर बता दूँ। मीराबाई जो इनका पर्टिकुलर नाम मीरा था और मीराबाई के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। इनका जन्म चौदह सौ अंठानवे में हुआ था और डेथ जो है इनकी 1546 में हुई थी। तो इनका ये टेन्योर रहा बर्थ टू डेथ। और इनका ओरिजिनल नेम जो था वो माहिरा था, सॉरी मिहिरा था। ओरिजिनल नाम आप यहाँ पर देख सकते हो, मिहिरा इनका ओरिजिनल नेम था। लेकिन उनकी पोइट्री के कारण जो है उन्होंने मीरा नाम इंट्रोड्यूस किया और अपना मिहिरा से नाम जो है वो चेंज कर लिया मीरा, और उसके बाद जो है इसी नाम से वो पॉपुलर हुई, मीरा इसी नाम से ही पॉपुलर हुई। इनके पति का नाम सपोज इनके जो थे वो थे भोजराज सिंह सिसोदिया। ये श्री कृष्ण की डिवोटी थी, पोइट थी और पोइट भक्ति मूवमेंट और वैष्णविज्म लॉर्ड कृष्णा के लिए जो है ये जानी जाती हैं। और इसके अलावा बात करें रामदास की, तो इनका पूरा नाम था सामर्थ रामदास। 1608 में इनका जन्म हुआ और 1681 में इनकी मृत्यु हुई। इन्हें जो है पूरा नाम इनका सामर्थ रामदास था, लेकिन इन्हें सेंट रामदास के नाम से भी जाना जाता है और रामदास स्वामी के नाम से। और ये एक इंडियन हिंदू सेंट थे, साधु थे, फिलोसोफर थे, पोइट थे, राइटर थे, स्पिरिचुअल मास्टर थे। उनका जो अर्लियर नेम था वो था नारायण। ये आपको ध्यान में रखना है, अर्लियर नेम इनका नारायण था। And he was a devotee of the Hindu deities Rama and Hanuman, और राम और हनुमान के ये भक्त थे। इनके कुछ एक इम्पॉर्टेंट लिटरेरी वर्क्स हैं, जैसे कि दासबोध, मनोबोध, आत्माराम, मान के श्लोक। तो ये इनके कुछ इंपॉर्टेंट लिटरेरी वर्क थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following pairs of history landmark and the associated person is not correctly matched. अब यहाँ पर कुछ एक इंपॉर्टेंट आपको हिस्ट्री लैंडमार्क बताए गए हैं और एसोसिएटेड पर्सन्स एक साइड दिए हुए हैं, आपको बताना है कि इनमें से कौन जो है वो करेक्टली मैच नहीं है। स्लेव डायनेस्टी कुतुबुद्दीन ऐबक, तो ये राइट है, कुतुबुद्दीन ऐबक जो है इन्होंने ही फाउंड की थी स्लेव डायनेस्टी। तुगलक डायनेस्टी से संबंधित हैं गयासुद्दीन, ये भी सही है। सेकंड एंग्लो मैसूर वॉर, तो Hyder Ali second Anglo Mysore war से ही संबंधित थे। बैटल ऑफ बक्सर सिराज उद दौला, तो ये स्टेटमेंट हमारी यहाँ पर रॉन्ग हो जाएगी ऑप्शन नंबर फोर, क्योंकि बैटल ऑफ बक्सर से सिराजुद्दौला संबंधित नहीं थे। सिराजुद्दौला जो थे वो बैटल ऑफ प्लासी से संबंधित थे। बैटल ऑफ प्लासी जो आपकी 1757 की बैटल थी, इससे संबंधित थे सिराजुद्दौला। और बैटल ऑफ बक्सर की बात करें तो बैटल ऑफ बक्सर जो था ये ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर 1764 को हुआ था और ये वॉर था बिटवीन अलायंस, अलायंस था मीर कासिम, शुजाउद्दौला और जो आपके मुग़ल एम्परर थे शाह आलम द्वितीय, और ब्रिटिश की तरफ से जो लीड कर रहे थे वो थे हेक्टर मुनरो। तो बैटल ऑफ बक्सर से सिराजुद्दौला जो है वो संबंधित नहीं है, तो ये हमारा यहाँ पर करेक्टली मैच नहीं है, ऑप्शन नंबर फोर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the word Hindus in article 25 of the constitution of India does not include. Article 25 of the constitution of India जो कि पार्ट थ्री में आता है फंडामेंटल राइट्स, और इसमें एक वर्ड डिफाइंड है हिंदूज। आपको बताना है कि इस हिंदूज वर्ड के अंदर जो है इनमें से कौन सा शब्द जो है वो इंक्लूड नहीं किया गया है, बुद्धिस्ट, जैन, सिख या फिर पारसी। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, पारसीज जो हैं वो हिंदूज में इंक्लूड नहीं किए गए हैं according to the article 25 of the Indian constitution. बाकी बुद्धिस्ट, जैन एंड सिख इन तीनों को जो है वो हिंदूज इस वर्ड में जो है वो इंक्लूड कर लिया गया है, पारसीज को इसमें इंक्लूड नहीं किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the speaker's vote in Lok Sabha is called. जो स्पीकर होता है लोकसभा का, उसका जो वोट होता है उसे क्या कहा जाता है? Casting vote, sound vote, direct vote या फिर इनडायरेक्ट वोट। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर वन होगा, स्पीकर के वोट को जो है वो कास्टिंग वोट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स से है ये। ये मैंने Clerk एग्जाम की सीरीज़ में भी डिस्कस किए हुए थे क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं इन्हें यहाँ पर भी डिस्कस कर रहा हूँ। आगे यदि आपने Clerk एग्जाम की सीरीज़ को देखा है और इन क्वेश्चंस को पहले हम आप डिस्कस कर चुके हो या आपने वीडियो में देख लिया है तो आप इन्हें स्किप कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं यहाँ पर फिर से इन्हें रिपीट कर रहा हूँ। हाल ही में किस भारतीय कार्यकर्ता को प्रतिष्ठित डैन डेविड पुरस्कार द्वारा सम्मानित किया गया है, यानी डैन डेविड पुरस्कार जो है वो प्रदान किया गया है? गीता सेन, मेधा पाटिकर पाटकरी, इंदिरा जयसिंह या फिर अरुणा रॉय। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन, गीता सेन को जो है हाल ही में प्रतिष्ठित डैन डेविड पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। गीता सेन जो है ये भारत की प्रसिद्ध नारीवादी विद्वान और कार्यकर्ता हैं। इन्हें प्रतिष्ठित डैन डेविड पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और ये जो डैन डेविड पुरस्कार है ये डैन फाउंडेशन के द्वारा दुनिया भर में प्रेरक व्यक्तियों और संगठनों को सालाना एक मिलियन डॉलर के तीन पुरस्कार प्रदान करता है। कौन? डैन डेविड फाउंडेशन। और डैन डेविड फाउंडेशन का जो हेडक्वार्टर है वो आपका अवीव विश्वविद्यालय इजराइल में है। गीता सेन जो हैं ये public health foundation of India के निदेशक भी हैं। इन्होंने महिलाओं के अधिकार, प्रजनन और यौन स्वास्थ्य और गरीबी उन्मूलन के क्षेत्र में अपना बलिदान दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, days of glory and morning and mercy किस भारतीय कलाकार की प्रसिद्ध पेंटिंग है जिनका हाल ही में निधन हो गया? नेमाई घोष नागोराव, विट्ठल राव देशपांडे, सतीश गुजराल या फिर जयराम कुलकर्णी। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, सतीश गुजराल की ये प्रसिद्ध पेंटिंग्स हैं days of glory and morning and mercy. ये एक भारतीय प्रसिद्ध कलाकार हैं और इनका हाल ही में निधन हो गया। सतीश गुजराल जो हैं ये हमारे पूर्व प्रधानमंत्री आई के गुजराल के भाई थे। 1999 में जो है इन्हें सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। ये पूर्व प्रधानमंत्री आई के गुजराल के भाई थे। उनके प्रसिद्ध कार्यों में नई दिल्ली में बेल्जियम दूतावास और उच्च और दिल्ली उच्च न्यायालय की दीवार पर वर्णमाला भित्ति चित्र जो है वो शामिल है। डेज ऑफ ग्लोरी और मॉर्निंग एंड मर्सी उनकी सबसे लोकप्रिय पेंटिंग्स में से कुछ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रसिद्ध पुरस्कार को नोबेल पुरस्कार का एशिया संस्करण कहा जाता है, यानी Asia's version of Nobel prize भी कहा जाता है? पुलित्जर पुरस्कार, रमन मैग्सेसे पुरस्कार, राइट लिवलीहुड अवार्ड या फिर बुकर पुरस्कार। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर टू, रमन मैग्सेसे पुरस्कार जो है इसे नोबेल पुरस्कार का एशिया संस्करण भी कहा जाता है।
एशिया का नोबेल पुरस्कार के रूप में माने जाने वाले रेमन मैग्सेसे पुरस्कारों को इस साल कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण जो है वो रद्द कर दिया गया है। यही कारण था कि ये न्यूज़ में रहा और ये इम्पॉर्टेंट आपको ध्यान में रखना है। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार जो है इसे एशिया के नोबेल पुरस्कार के रूप में माना जाता है। पिछले छः दशकों में केवल तीसरी बार है ये, जबकि ये पुरस्कार जो है ये रद्द कर दिए गए हैं। पिछले छः दशकों में ये केवल तीसरी बार है जब वार्षिक पुरस्कार जो है वो रद्द किए गए हैं। इससे पहले 1970 में वित्तीय संकट और 1990 में फिलीपींस में आए भयानक भूकंप के कारण पुरस्कार रद्द कर दिए गए थे। पुरस्कार मनीला आधारित फाउंडेशन द्वारा प्रदान किए जाते हैं और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद फिलीपींस गणराज्य के तीसरे राष्ट्रपति के नाम पर जो है इसका नाम रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रसिद्ध वैज्ञानिक को भारतीय रेडियो खगोल विज्ञान का जनक कहा जाता है? Govind Swarup, C S Seshadri, M S Raghunathan या फिर वी के कपाही। इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन, गोविंद स्वरूप को जो है वो भारतीय रेडियो खगोल विज्ञान का जनक कहा जाता है। वैज्ञानिक और रेडियो खगोल शास्त्री प्रोफेसर गोविंद स्वरूप को भारतीय रेडियो खगोल विज्ञान का जनक कहा जाता है। प्रसिद्ध खगोल शास्त्री का हाल ही में इक्यानवे वर्ष की आयु में बीमारी के कारण निधन हो गया। वह Tata Institute of Fundamental Research के National Centre for Radio Astrophysics के संस्थापक निदेशक थे। उन्हें पद्मश्री और भटनागर पुरस्कार सहित विभिन्न पुरस्कारों से सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट आपका Himachal_pradesh से है। पूछा गया है in which year the first change was made in the area and boundaries of the state Himachal_pradesh after 1948। Himachal_pradesh में जो है 1948 के बाद पहली बार कब इसके क्षेत्र और बाउंड्रीज में बदलाव किया गया, आपको ये बताना है। तो 1948 में 15 अप्रैल 1948 में जो है Himachal_pradesh जो है वो मुख्य आयुक्त प्रांत बना था। उस समय Himachal_pradesh में कुल चार डिस्ट्रिक्ट थे और उसके बाद जो है कब Himachal_pradesh की बाउंड्रीज और एरियाज़ में चेंजेस किए गए, तो ये किए गए थे 1954 में। 1952 में जो है Himachal_pradesh पार्ट सी स्टेट बना और 1954 में जो है बिलासपुर, जो आपका बिलासपुर था जो कि ऑलरेडी एक पार्ट सी स्टेट ही था, उस समय बिलासपुर एक पार्ट सी स्टेट था 1954 से पहले, और 1954 में जो है बिलासपुर पार्ट सी स्टेट को Himachal_pradesh पार्ट सी स्टेट में मिला लिया गया और जो Himachal_pradesh का sorry Bilaspur part C state का एरिया था एक हज़ार एक सौ सतासठ स्क्वायर किलोमीटर, ये भी Himachal_pradesh का हिस्सा बन गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, In which district Jugga Andolan was initiated by the people during the Raja Amarchand reign. आपको बताना है कि किस ज़िले में जो है वो जुग्गा आंदोलन स्टार्ट किए गए थे लोगों के द्वारा और उस समय जो है वहाँ के राजा अमरचंद थे। आपके ऑप्शन हैं यहाँ पर सिरमौर, बिलासपुर, मंडी या फिर चंबा। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर टू, बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट के राजा थे राजा अमरचंद। बिलासपुर रियासत के राजा थे राजा अमरचंद और इन्हीं के शासन के दौरान जो है ज़िले में जुग्गा आंदोलन स्टार्ट हुए थे और ये टाइम पीरियड था आपका 1883 टू 84। 1883 टू 1884 में जो है ये जुग्गा आंदोलन इनिशिएट किए गए थे by the people of the Bilaspur. और क्यों किए गए थे? Against the maladministration in the Bilaspur. तो ये आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट सभी ध्यान में रखने हैं। तो ये थे हमारे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आई होप आपके लिए सभी बेनिफिशियल होंगे। यदि आपको वीडियो पसंद आता तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना है। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट्स आप तक रेगुलरली पहुंचते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and best of luck for your bright future.